हिमाचल प्रदीश सिफे रेडर्स एसोशेशन ने हमीरपुर जिला के समीरपुर में दो जावान दर्ट अधिकारियों को हमीरपुर में समानित किया जिनोंने अदम्य साहस्व बिलता का पर्चे देते हुए समुद्री जहाज में लगी आगपर काबुपाने में महतरपुर्ण भूमी का अधा की थी हमेर पर में हुए सादे समान समारों में दो कमांडेड अधिकारियों अनुराग चोधरी और सचिन बर्मा को पूर्प मुक्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धुमल ने स्फेरेडर्स अशोशेशन की तरफ से समान से नवाजा आपको बता दें कि सितंबर 2020 में भारत और श्री लंका की सीमा पर एक स्मुद्री तेल के टेंकर को आग ने पकल लिया रेस्क्यू करने में मदद की ये दुर्खटना 3 स्टंबर को ही थी जिसमें ग्रीस के समुद्री जहाज में आग के कारण बड़ा धमा का हो सकता था लेकिन दोनों अधिकारियों की सूजबूच और हिमत के चलते हाथ साटल गया सजिन बर्मा हमिरपर के दस नमबर बाट के रहने वाले हैं और सैनिक स्कूल सुजान परढ़ेरा के चात्र रहे हैं जबकि अनुराक चोद्री इसी जिला के चक्मो गाउं के निवासी हैं प्रदीश सिफरेरर्स अशोशेशन के संस्थापक सदस्य कैप्टन संजे प्राशर ने कारेकरम में कहा कि प्रोफेसर धूमल बिजनरी लीडर हैं उन्हें कहा कि स्मुद्र की हमाओं में भी प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल की चर्चा होती है ऐसा इसलिए है कि यहां उपसित स्मुद्री तट रक्षकों ने कम से कम पचास देशों के यात्रा की है उन्हेंने कहा कि प्रोफेसर धूमल के कारेकाल में उच्छिक्षा के कारण हमिरपुर बपूरे हिमाचल की तस्वीर पदल गई जिसके दो तरह के फाइदे हुए सबसे बड़ा लाब यह हुआ कि उच्छिक्षा के कारण हमिरपुर और कांगडा में मर्चंट नेवी की भरती दुगनी हुई प्रोफेसर धूमल ने हमेशा राजनीती में हमेशा सुहर्द पूर्ण महोल बनाये रखा और उन्होंने सदैब हर आदमी को प्रोथ साहित किया राशनी अधिकारियों के जजबे और होसले को सलाम करते हुए कहा कि बेगर्ब महसूस करते हैं क्योंकि ऐसे उधारन बहुत कम देखने को मिलते हैं जब कोई अपनी जान की परवा किये बिना इस तरह के कारें को स्फल्दा पूर्वक तरीके से पूरा कर देते हैं शब्द मेरे पास पूरे पढ़े हैं मैं एक लाइन में कहूंगा कि हम यहां पर सरफ इसलिए है सर कि हम आपको विजिनरी लीडर मानते हैं शायद सर समुंदर की हवाओं में आपके नाम की कितनी चर्चा होती है आपको उसका शायद एक परसंट ज्यान नहीं होगा ऐसा मेरा इसलिए मानना है कि सर हम में से एवरेज जो यहां पर लड़का बैठा है कम से कम एक एक लड़के ने पचास-पचास देश में हैं एक एक लड़के ने, सर उसमें कम से कम, मेरे जरे से ने तो चलो 82 देशों में 34 जगा हिंदू मंदिर या गुर्दवारों में जाकर नमन किया है, सर हमने हिंदुस्तान की विरासत को सनात्म धर्म को ऐसे सी जगों में देखा है, सर मतलब हमने साही बाबा के भजन फीजी जाक करने शादे हैं कि जो काम आपने हमारे हिमाचल के लिए किया, जिसके लिए जिसमें हिमाचल की तस्वीर रहा है, वो बदली है क्लशा में में दादाद ही, वो वो डबल होई है, पिछले साथ साल में हिमाचलियों की चलती रहती है लेकिन सर जो accessibility है एक simplicity और जो accessibility है मुझे लगता है आज सब यह मांनते हैं कि आपके यहां ना मतलब हमको लगता है हम अपने आपके घर में आए ना कि आपके घर में आए यह हमको बाता अवरान कहीं नहीं मिलता हम इसके हमेशा क्योंकि जब समुंदर में काम करते हैं इसके बड़े प्यासे रहते हैं कि हम अपने अपनों के आज आए आपके पास इसलिए हमें लगता है आप हमारे अपने हमने पूर्मुक्य मंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धुमल ने इस कारिकर में कहा कि पहाड पर जो होता है आखिर उसकी मंजिल स्मुद्र ही होती है उन्हें कहा कि हमिरपुर के जो जावास अधिकारियों ने उपलब्दी हासल की है वो हिमाचल परदेश के लिए गर्ब गौरब की बात है उन्हें कहा कि उन्हें भरोसा है कि वेशक हिमाचल वेशक भगोलिक द्रिस्टी से छोटा है लिकिन जब रास्टर की सेवा की बात आई है तब तब हिमाचली लोगों ने बर्चर्ट कर योगदान दिया है धुमल ने कहा कि चाहे मर्चंट नेवी सेना बायो सेना या थल सेना हो सब में हिमाचली जवानों की उपलब दिया है जब मुंबई में आतंकी हमला हुआ तो रेस्ट क्यूब ओपरेशन में शिमला की ब्रिगेडियर सुसोधिया जिन्हों ने इस ओपरेशन को लीड किया और सफल रहे कारगल जंग में पाकिस्तान से लटते हो चार परमबीर चक्र में ये सम्मान हिमाचली सैनिकों को मिला उन्होंने मर्चंट नेवी के इन अधिकारियों के बारे में बात करते हुए इन जवान्स अधिकारियों से लोग प्रेणा लेंगे कहा उन्हेंने कहा कि बारत 21 सदी में विशुप गुरू बनने जा रहा है और इसमें ऐसे जावांजों की भी प्रमुक भूमिका है प्रमुक भूमिका है पहाड़ी आदमी भी समुद्र में जा सकता है पहाड़ पे जो आता है उसकी डेस्नेशन अल्टिमेट समुद्र ही होता है वारफाय वारशाय पानी अल्टिमेटी नदियों के मादर से भई पहूंच आएगा सच मुझे मुझे बड़ा गौरब महसूस हुआ सचिन वर्मा से फोन पर बात होती रहती थी सेंट स्कूल के बारे में लेकिन मुझे पता नता है कि अचीनमेंट इसे बताई नहीं कर भी है तो बताता है छोटे होते हैं आपका हेल्ट राता देते हैं आप सब ने जो भी उकलवदी प्राप्त की है तो हमारे लिए सारे प्रदेश के लिए आपके माबाब के लिए तो है ही पूरे प्रदेश के लिए बड़े गौरब की बात है और मुझे विश्वास है कि हमात्र हमारा तया छोटा है जैसे अश्ड जी ने कहाँ दस हजार लोगी इने वर्चन में में हैं लेकिन जब जब मोकाया रिए नास्ट सेवा का तो हमात्र सबसे उपर रहा है लोगालिक तो और पर भी इस्वान ने सबसे उपर गनाया है और आप लोगों की मेहनत के कारण आप लोगों की कुरवानी के कारण से ना हो वायू से ना हो या फिर लब जल से ना हो या भी उसमें सब भी आपकी अचीवेट्स रही है जब मुंबई में पाकिस्टानी टर्रिस्ट रहे थे तो जो रैस्की ऑप्रेशन बहा था भाव भी ब्रिगेडियर से शोधिया शिम्ला से माचल से थे जिन्हें लीड किया सारे प्रिश्र को तो शिम्ला वान ने किया तो मैं तो दन्यवादी हू भर्मा जी सचिन वर्मा कि आपने वहां लीड किया हर एसकी ऑप्रेशन में हमाचल हो और जब कारगिल में घुस पैठी है आगे है उसमें जो लडाई हुई पाकिस्तान के साथ लडाई हुई जिसमें पहली वार विक्ट्री के लिए कट थी उसमें भी चार परंबीर चकर देश्म मिले थी तो दो हमाचल के जवालों को कर्प्टि विक्रमत्रा और दूसरे और सुवधार बन गए संजय कुमार बिलासपर के वह बहुत बड़ी उप्रवदी है चार में से दो हमाचल के लोगों को मिलें सेना में ऑपरेशन अगर कुमांडों दे करना है बंबे में तो हमाचली पर्गेडि स्रिलंका को बचाना है और पॉलूशन भी ना हो तो यह भी उप्लब्दी हमारे सचिन बर्माधी के नितरत्तु में हो चौदरी साम इसमों गाइड करें बहुत अची बात है आप से बहुत बहुत बढ़ाई भी धन्यवाद भी दन्यवाद में अजय विश्वास है कि आप अब से परणदा लेकर हम तो जिकर करेंगे ही सम जगा लेकर नाजवान और प्रेड़त होंगे और यो नेवी हमारा कम कंटिविशन को जादा होंगे जाह तर सेना में ही लोग होते हैं लेकिन आप इस तरफ निया एक आप्शन होगी और मर्चंड नेवी में तो महोट पानी का रास्ता था था अधी काल से जब भी किसी दुसरे देश पे पहुंचे है तो पहले हुआई जहां से नहीं गए बास पड़गामा भी आया तो वो सुद्री जहां से आया तो भारत भी है किस मिसादी में पिशुगर बने जा रहा है जिस तरह बढ़ रहे हैं आप जैस हम वैसी ही जीत प्रावत करेंगे वैसी सभलता प्रावत होगी और चाहे फिर आस्मान हो चाहे जमीन हो चाहे पानी हो हर जगह अपने लोगों की भीजे वहा हो उसमें नेतरितों हिमाजर के लोग करें करता है यहां जगों से कामर साँ होते थे हुआ है आसमान में भी एव भड़ रहा है जिमाचन तेक और फिर से आपको धन्यवाद और तरंगा आपने लाए आप लेके आई तो सबसे बड़ा सम्मान कि पा गर दिया जा सता है तो तरंगा ही हुता है वापके बादों से मिला देश के रक्षकाव के बाते उसे बिला इसकी लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंग स्याहिए